एक unauthorized drone को रोखने के लिए कई सारी procedures हो सकती हैं और इसमें कई बार इस तरह की एक gun को drone के ओपर target किया जाता है वो gun अलग-अलग frequencies को उस drone के ओपर hit करती है जिससे कि उस drone का अपने operator के साथ में connection कर जाता है क्योंकि ये दूसरे options के सामने काफी reliable हैं इसके अलावा इन में battery भी नहीं डालनी पड़ती है